पांच वर्सी कॉंट्राक्ट फाल्मिंग थी काम करती महिसाणानी कमपणी उत्तर गुजरात ना 25 जितला खेडूतों साथी जुडाईला छे आ कमपणी साथी गुजरात मां सवथी वधू कॉंट्राक्ट फाल्मिंग करावती कमपणी एटले हाई फ़न फूड प्रोडक्ट बनावती हाई फ़न फूड कमपणी 25 खेडूतों ने आपी रही छे रोजगार वर्षोती क्वांट्राक्ट फार्मिंग द्वारा बटाका मिलवे छे आ कंपनी क्वांट्राक्ट फार्मिंग थत्ती खेडुतोनी आवक थै रही छे बम्णी एक तरप क्वांट्राक्ट फार्मिंग नो विरोध थै रहो छे त्यारे बिची मैसाना सहीत उन्तर गुजराद ना 25 वदू खेडुतो क्वांट्राक्ट फार्मिंग थकी फोतानी आवक बमणी करी रहा छे मैसाना नंदासन नजीक आवेली हाइफवन फूड कंपनी द्वारा पांच वर्ष अगावर्ष क्वांट्राक्ट फार्मिंग करवामा आवेच है हमारी कंपनी 2015 से क्वांट्राक्ट फार्मिंग के मात्यम से किसानों से आलू की खरीदी कर रही है हम लोग पंजाब में वहां के किसानों से कांट्राक्ट फार्मिंग करके और आलू का बीज तियार करवाते हैं और फिर वही बीज हम लोग गुजरात के फार्मर्स को प्रोवाइड करते हैं और उनसे कांट्राक्ट फार्मिंग अग्रीवन करते हैं आप देखेंगे 2015 में हमारे साथ गुजरात में करीब 1.500 किसान जुड़े थे और वही इन पांच सालों में 2020 में अब करीब 2.500 किसान हमारी कंपनी के कॉंट्रेक्ट फार्मिंग मॉडल में जुड़े है इस साल कुल शेत्रफल जो हमारा अलू का कॉंट्रेक्ट फार्मिंग क शेत्रफल है वो करीब 13,000 एकर में लगा हुआ है हमारा मानना ये है किसान का जो उत्पादन कॉस्ट है जिसमें बीज तत्या अन्य खर्च मिलाके उनको करीब 6 रुपे पड़ता है और हम लोग कॉंट्रैक्ट फर्मिंग इस साल का जैसे अगर एक्जाम्पल ले तो सवान औरोपे से हमारा कॉंट्रैक्ट फर्मिंग अग्रीमेंट है तो कम से कम 50% उनको एडिशनल इंकम हो रही है हम लोग किसानों को उच्छ गुणवत्ता का सीड प्रवाइड करते हैं और उसमें जो हमरा सीड किया जो कॉस्ट है उसका 50% हम लोग उनसे लेते हैं और 50% उनको क्रेडिट देते हैं जो कि हम खरीदी के समय एडिजस्ट करते हैं कि हमारा मेंली कॉंट्राइक फामिंग कमर्शिल क्रॉप गुजरात में चल रहा है लेकिन पिछले कुछ दो तीन सालों से हम लोग मध्यप्रदेश और महारस्टर में भी काफी बड़े स्केल पे कॉंट्राइक कर रहे है हमारा बीच जो है वो पंजाब में तयार होता है प कि हमारा खरीद कॉंट्राइक फामिंग के माधियम से करते हैं तो यह कह सकते हैं कि सबसे ज्यादा वॉल्यूम हमारी कंपनी का है गुजरात में कमपनी ना संचालक हरेस करम चंदानी जनाविय मुजब पांच वर्ष अगाउ कमपनी साथे मात्र 51 खेडुतों ए कॉंट्राफ्ट फार्मिंग ना करार करी 750 एकर मा बटाका वाव्या हता जे पांच वर्ष बाद हवे 25 खेडुतों आ कमपनी साथे कॉंट्राफ्ट फार्मिंग थकी 30 हजार एकर मा बटाका वावण करी काम करी रहया छे जे सामगर गुजरात मां कॉंट्राफ्ट फार्मिंग मां साथे जोडाईली एक मात्र कमपनी छे अने आ 2500 खेडुतों पासे थी 1,355,000 मेट्रिक टन बटाका खरी दी कॉंट्राफ्ट फार्मिंग थकी आ कमपनी करे छे इटली के प्रती एकर ए सामाने खेडुत ज्यारे सरेरास रुप्या 84,000 कमातों होई त्यारे फार्मिंग करनार खेडुत प्रती एक एकर रुप्या एक लाख सत्यावी सजार लाख कमानी करी रहयो छे बटाकानी फूर प्रड़क्ट बनावती आ कमपनी साथी चिला पांच वरस्ती जुडाईला मुल भासर या गामना खेडुत आजे पुतानी बमणी आवक्ती खुश छे में बनावší में धकाटनी बनावक्त कते है स्नी फ में और में इक बर लगा तो में ज्यादा नफा दूसरावा दूसरा और दूसरी बर लगा तो में च्लांवी फारस्ते में और काटाउट लेक chosen यह और प्यादा और भी अच्छा हो और मेरे भाव भी अच्छा मिलता है और जो भी कोंट्राट में पहला ही रह जाता है जे एसा ही एट लूज नहीं सामन्य खेती माटे बियारण लेवा लाइन मा लागू पड़े छे तो बियारण ना पूरा पैसा खेरूतों ये काढ़वाना रहे छे जरे आ कम्पनी साथी कोंट्राक्ट फार्मिंग करना रा हश्मुख भाई जणावे छे कि कोंट्राक्ट फार्मिंग मा बियारण नी पचास्ट का रंकम कम्पनी पासे खेरूत बाकी राखे छे जे पाक तैयार खया बाद जुकवनी करवा मा राहत मले छे आने पा तोई एपी एमसी माँ पन जवानू रहतू नदू कॉंट्राक्ट फार्मिंग ना एक गणित मुझब एक एकर माँ बार्थ पचास किलो बियारण जाई छे जे माथी 13 टन बटा का उत्पादन थाई छे बियारण अने अन्य खर्च जुडता 5.56 रूपे किलो खर्च खेडूतने पडे छे तेनी सामे 9.25 रूपे प्रती किलो बटा का कमपनी खरीदे छे एटले के 50 टका आसपास 9 खेडूतने थाई छे एक माहीती मुझा प्रेस मां 5 कमपनी ओनी कॉंट्राक्ट फार्मिंग माटे 9 लेवाई छे जे मां मैसाणाने हाई फण फूड प्रतम नंबरी कॉंट्राक्ट फार्मिंग करावती कमपनी छे इटले के गुजरात मां पन आ कमपनी सवसी वधू 25 लाग खेडूतों पासे कॉंट्राक्ट फार्मिंग करावती कमपनी बनी छे